बिल्कुल आप पे वही फील होता है कि चाहे कुछ भी हो लाइफ में आप रुकते नहीं हो और आप गलतियों से सीखते हो आगे बढ़ते हो और जो अचीफ करना चाहते हो वो कर लेते हो कोई भी पतली गली पकड़ के या बड़ी सडक पकड़ के कैसे भी पकड़ लो बट भ भागो और हासिल कर लो अपतर फ्यू देज एक हफ्ते हो जाएगे आपको जीतते हो एशू किस तरह का रिस्पॉंस मिल रहा है किस तरह का प्यार मिल रहा है बहुत अमेजिंग बहुत अमेजिंग बिलीव नहीं होता है जब लोगों को इस तरह जमा होते हुए देखता हू तो बहुत खुबसूरत है यह बहुत प्यार मिल रहा है और मैं चाहता हूँ यह बना रहा है और इसके लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और उस मेहनत में काम शुरू हो चुका है यह बहुत जबर्दस फीलिंग के मैं वहाँ पहुचा और मैंने जब लोगो इस तादात में देखा तो मेरे लिए वह एक मुमेंट आगे जहां पर मुझे पता चला के हाँ भाई कुछ तो बढ़िया करके आगे अपन तो वह वाली फीलिंग उसक्त आई और बहुत मुझेद कर दिया और यह जो प्यार कर रहे लोगों की अब जिम्मेदारी है कि इनको बदले में उतना एंटरेइनमेंट दिया जाए जो की में बात करो तो शो में हमने लगातार आपको देखा है कि आप अपनी मम्मी को खाफी मिस करते हैं आपने जब ट्रोफी उठाई तर नेक्स यह तो बहुत बड़ी बात है वो मेरी छोटी चीज में भी खुश हो जाते है लेकिन वही होता है कि जिन्दगी में सारी चीज नहीं मिलती आपको कुछ चीज होती है जो ले ली जाती है तांकि दूसरी चीज मिले तो I am glad कि मेरी उनकी दुआएं जो है वो मेरे साथ है और उसकी हुए से मैं यहां पर हूं और secret telling task की में बात करूं काफिर डिफिकल्ट था सब कंटेश्टन के लिए आपके लिए कौंसा ऐसा secret था जो काफिर डिफिकल्ट परस्मेली काफिर डिफिकल्ट था और आपने वो सोचा 10 बार के अगर मैं if I say something अगर मैं यह चीज बोलता ह कि जब दीरे दीरे वहां पर दो चार चार हफते के बाद पता चलने लगा था कि आप इतने वोकल वो शुस ने बना दिया था आपको कि मुझे जैसा कहीं लगने लगा कि ठीक है यार अपने आपको accept करना भी ज़रूरी है अपनी कमिया हो या खामिया हो जो भी है वो accept इस आपकी बाद करूँ आपकी जो होस्ट कंगना माम उनसे आपका बार्णिंग पहले से काफी strong लोगों ने strong लेगा था शो के बाद किस तरह से आप कंगना माम को देखते हो आप मैं कंगना माम को एकदम professional देखता हूं और सबको पता है वो बहुत बहुतरीन अदा गारा है ब कही ना कही मैंने उससे कुछ सीखाया और से कुछ समझ के अपनी life में add किया है बले ही और यह एक जीता जाकता नमूना है जैसे बोलेंगे के दो अलग-अलग सोच वाले लोग भी एक साथ काम कर सकते हैं यह होता है professionalism और इस तरह काम किया जा सकता है और जो लोगों को लग का reason ही है कि हम दोनों अपने अपने काम में बहुत professional थे और माहिर थे और हमने वो किया आपने काफी अच्छे दोस्त बनाया गर पर हमने देखे कोई ऐसा दोस्त जो आपके सबसे करीब हो कोई ऐसा दोस्त एक if you want to pick one एक difficult होगा किसी को भी एक को पिक करना कि कोई मेरे करीब बट सारे ही पांच्छे लोग मुझे बहुत अच्छे मिले जिनके साथ मेने बहुत अच्छा टाइम स्पेंड किया and I am really grateful कि मुझे ऐसा दोस्त मेरे कोई ऐसा इसा इंसा जिसको आप ये lock-up के बार कभी ना मिलना पशे है कोई इसा कोई इनसा है इतना strongly मैं किसी को hate या ना लोगों ने बहुत प्यार दिया और वही होता है कि लोग जब प्यार देते हैं उनके expectations हो जाती है एक bond के साथ एक रिष्टे के साथ तो I respect that also तो जो भी था बहुत अच्छा था हम दोनों के बीच में जो दोस्ती थी और जिस तरह काम लोगों का comfort level था एक दूसरे के साथ व उनकी रिल्स की मैं बात करूप पूरी दुनिया उनके रिल्स की फैन है आपके साथ एंकी कबर इल्स आई ये लोगों की demand है इस लोगों की डिमान बाता हूं मैं रिल नहीं बना बाता हूं मुझसे होता नहीं मैं कोशिट पहले बहुत करता था पट स pior एक टाइम के बाद म लुख अप से मैंने यही सीखा है कि कि आप हर चीज कर सकते हैं हर सिचुवेशन में आप उससे भार आ सकते हैं और हर काम कर सकते हो जैसे उपले बनाना हो पेटी बनाना हो चटनी मसाला कूटना क्या-kया बनाया हम लोगों ने महां पर रुमाल सिले हैं साड्यों की रस्यां बनाई है तो I think मुझे लगता है कि मैंने महां से एक चीज़ वो सीखिए कि कुछ भी आप कर सकते हो आप जो कर सकते हो और इतनी सारी चीज़े आना भी आसान है आप मुनावर को कही ना कही जरूर देख लोगे जैसे OTT हो गया YouTube हो गया हो सकते तो TV हो गया और Cinema Hall भी हो गया इंशाला तो जहां भी जाएंगे दिखेंगे और live stage पर तो मैं बहुत जल्दी मिलूँगा Comedy करता हुआ तो जरूर आईएगा